जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आप सभी से हमने कल शाम को वादा किया था कि आप लोगों को सुबह तीन बजे, क्या बच्चों सुबह तीन बजे आपको रियल पेपर यानी कि हंड्रेड परसेंट रियल पेपर देंगे, वो भी सोल्यूशन के साथ। तो आप लोगों की डिमांड पर हम लेकर आ चुके हैं। तो आप लोग ध्यान दीजिए, देखिए क्वेश्चन कितने रहने वाले हैं, बाईस क्वेश्चन रहेंगे बच्चों। और आपको क्या विज्ञान का पेपर है ना, तो आपके देखिए पूर्णांक कितने के रहने वाले हैं, अस्सी के पूर्णांक है, समय तीन घंटे का है। ध्यान दीजिए इस समय आपके क्या बच्चों, इस समय आपके पूरे यूट्यूब में ये वाला पेपर जो आपको दिख रहा है बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। क्या हो रहा है, वायरल हो रहा है। हंड्रेड परसेंट तो हम नहीं कह सकते रियल है, क्या हंड्रेड परसेंट तो हम नहीं कह सकते रियल है, लेकिन बच्चों बता दें ये आप में बता दें अभी देखिए कंफर्म नहीं है कि रियल है कि नहीं रियल, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये रियल पेपर है, ठीक है। तो आप लोग इसे देख लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते, लेकिन ऐसा जाहिर किया जाता है कि मतलब रियल पेपर हो सकता है, ठीक है। तो आप लोग इसे जरूर कर लीजिए। देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षारक नहीं है बच्चों, आपको बताना है कि क्षारक कौन सा नहीं है, तो आपको बता देते हैं C two H five O H आपका हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, जिसे आप लोग कर लीजिएगा। अगला देखिए प्रश्न हमारा क्या, पतले तारों में, क्या पतले तारों में धातु के खींचे जाने की जो क्षमता होती है उसे क्या कहते हैं, तो तन्यता कहा जाता है बच्चों। क्या कहा जाता है, तन्यता कहा जाता है, ठीक है। चलो अगला देखो प्रश्न हमारा क्या है, मनुष्य में वृक्क की एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है, किससे संबंधित होता है बच्चों, तो आप सभी जानते हैं वो संबंधित होता है उत्सर्जन से। किससे, उत्सर्जन से संबंधित होता है। अगला प्रश्न देखो क्या है, ऊतकों से निकलने के बाद रक्त की वृद्धि होती है। रक्त की वृद्धि होती है किसमें होती है, सी ओ टू में होती है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड में होती है। अगला देखो प्रश्न क्या है, किस देखो किस में जेनेटिक पदार्थ का परस्पर विनिमय होता है, किसमें होता है बच्चों, लैंगिक जनन में होता है। किसमें होता है, लैंगिक प्रजनन में होता है, सॉरी लैंगिक प्रजनन में होता है, ठीक है। तो आप लोग इसे कर लीजिएगा। अगला देखिए प्रश्न हमारा क्या, लेंस की क्षमता का मात्रक होता है, तो लेंस की क्षमता का मात्रक हमारा क्या होता है, डायप्टर होता है, जिसे डी से डिनोट किया जाता है बच्चों, ठीक है। अगला देखो प्रश्न हमारे स्क्रीन पर आ चुका है, देखिए क्या है प्रश्न, जो कि वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग देख सकते हैं। स्वस्थ मनुष्य के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है, तो आप लोग जानते हैं पच्चीस सेमी होती है। कितनी होती है, पच्चीस सेमी। देख लीजिए ऑप्शन में दिया गया है क्या, पच्चीस सेमी के सेंटीमीटर, ठीक बच्चों। तो आप लोग इस प्रश्न को रट लीजिएगा। अगला देखिए प्रश्न क्या है, उपकरणों को विद्युत आघात से बचाने वाली युक्ति है, क्या युक्ति है, तो बच्चों आप सभी जानते हैं क्या इसका फ्यूज है, क्या फ्यूज हमारा होता है राइट आंसर। जो फ्यूज होता है क्या करता है, उपकरणों को विद्युत आघात होने से क्या बचाता है। आप लोग देखे होंगे घरों में फ्यूज लगाया जाता है, ठीक है। तो आप लोग इस प्रश्न को जरूर कर लीजिएगा। अगला प्रश्न क्या है, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है बच्चों, क्या रिक्त स्थान की पूर्ति करना है फिर से बता देता हूँ आपको। ये वायरल पेपर है, आप लोग इसे ध्यान से देखिएगा, हो सकता है सारे क्वेश्चन इसी से फंस जाएं, ठीक है। हो सकता है कोई भी क्वेश्चन ना हो सकता है पूरे पूरे क्वेश्चन आपके एग्जाम में मैच कर जाएं, तो आप लोग पूरा डिपेंड मत होइएगा, बस अपना आठ मिनट का टाइम एक समझ के इसे देख लीजिएगा बस, ठीक है। अब देख लीजिए एक प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आप लोग इसे स्वयं से सॉल्व करेंगे। ये जो है टाइपिंग में मिसप्रिंट हो चुका है, इसको नहीं करना है आपको। अब जो अगला प्रश्न क्या है, एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर के लिए ऊर्जा का स्थानांतरण प्रतिशत है, कितना प्रतिशत है? दस प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है? दस प्रतिशत है आपका हो जाएगा राइट आंसर। ये पर्यावरण वाले चैप्टर से लिया गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आप लोग देख सकते हैं। विद्युत देखो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में खींची गई स्पर्श रेखाएं परस्पर क्या होती है बच्चों? परस्पर हमारी क्या होती है? समांतर होती है। आप लोग इसे कर लीजिएगा, परस्पर क्या होती है? समांतर होती है। तो आप लोग इस प्रश्न को जरूर से कर लीजिएगा, ये प्रश्न को छोड़कर मत आइएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर जाते हैं। किसी तार का प्रतिरोध उसकी लंबाई के क्या होता है? अनुक्रमानुपाती होता है। क्या होता है बच्चों? अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो आप लोग इसे कर लीजिएगा, अनुक्रमानुपाती होता है। जो किसी भी तार का जो प्रतिरोध होता है उसकी लंबाई के क्या होता है? अनुक्रमानुपाती होता है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ध्यान दीजिए। श्वेत प्रकाश का रंगों में विभक्त होता है। श्वेत प्रकाश का रंगों में विभक्त होना क्या कहलाता है? वर्ण विक्षेपण कहलाता है। क्या कहलाता है? वर्ण विक्षेपण कहलाता है। जो श्वेत प्रकाश होता है बच्चों उसको क्या रंगों में विभक्त होना हमारा क्या कहलाता है? वर्ण विक्षेपण कहलाता है। तो आप लोग इस प्रश्न को जरूर से कर लीजिएगा। अगला प्रश्न क्या है? प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा बिंब की ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं? आवर्धन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आवर्धन कहा जाता है। तो आप लोग इस प्रश्न को भी जरूर से कर लीजिएगा। क्या प्रतिबिंब की लंबाई तथा वस्तु के यानी कि बिंब की लंबाई के अनुपात को कहते हैं? भैया क्या कहते हैं आप लोग बताइए? आवर्धन कहा जाता है, ठीक है। पीढ़ी दर पीढ़ी संचलित होने वाले लक्षण को कहते हैं, क्या कहते हैं? वंशागत लक्षण कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? वंशागत लक्षण कहा जाता है। आप लोग इसे लिख लीजिएगा, वंशागत लक्षण कहा जाता है। किसे? वे लक्षण जो पीढ़ी दर पीढ़ी क्या संचलित होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? वंशागत लक्षण कहा जाता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर देखो क्या है, मनुष्य में जनन होता है। मनुष्य में क्या होता है? लैंगिक जनन होता है, ठीक है। तो आप लोग इसे कर लीजिएगा। मनुष्य में क्या होता है बच्चों? लैंगिक जनन होता है। अब देखिए यहाँ पर सही जोड़ी मिलाना है बच्चों, ध्यान दीजिए। स्वपरागण, स्वपरागण किसमें होता है? द्विलिंगी पुष्पों में होता है। क्या स्वपरागण किसमें होता है? द्विलिंगी पुष्पों में होता है। अब देखिए क्या आपको मैं दो क्वेश्चन छोड़ूंगा, आपको खुद से करना होगा, ठीक है। नर युग्मक, नर युग्मक हमारा क्या होता है? शुक्राणु होता है। पुंकेसर हमारा क्या होता है बच्चों? पुंकेसर के अंदर के क्या पाया जाता है? परागकण पाया जाता है, ठीक है। आप लोग इसे कर लीजिएगा। मादा और नर, ये दोनों प्रश्न आपको खुद से सॉल्व करना है, ठीक है। और ये वाला पित्त वाला कर लीजिएगा, मैं इसको बता देता हूँ। सोडियम हमारा क्या है? अतिक्रियाशील तत्व है, ठीक है। तो चलिए हम जाते हैं अगले प्रश्न की ओर आ जाते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न आपका है, एक वाक्य में उत्तर देना बच्चों, स्पीड से करना है, हमारे पास समय नहीं, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं।
लोहे पर जंग लगना किस प्रकार की अपक्रिया का उदाहरण है? तो लोहे पर जंग लगना हमारा क्या, एक जानते हैं, आप सभी जानते हैं संक्षारण। क्या बच्चों, आप सभी जानते हैं क्या संक्षारण? तो आप लोग इसे जरूर से कर लीजिएगा। क्या है संक्षारण, आप लोग इसे लिख लीजिएगा। क्या है बच्चों, संक्षारण है, ठीक है ना। तो आप लोग इसे जरूर से कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है ना, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आप लोग देख लीजिए, अम्ल तथा क्षार की क्रिया यानी कि क्रिया से बनता है। अम्ल और क्षार के क्रिया से क्या बनता है बच्चों? लवण बनता है और जल बनता है। क्या बच्चों, लवण और जल। तो आप लोग इसे कर लीजिएगा। अम्ल और क्षार की जब क्रिया कराते हैं तो क्या बनता है? लवण और जल प्राप्त होता है। तो आप लोग इस प्रश्न को जरूर से कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अब अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ध्यान दीजिएगा। प्रश्न क्या है, पारे की मिश्र धातु क्या कहलाती? तो पारे की जो मिश्र धातु होती है उसे हम अमलगम कहते हैं। क्या बच्चों, अमलगम कहा जाता है। आप लोग इसे कर लीजिएगा। जो पारे की मिश्र धातु होती है उसे क्या कहते हैं? अमलगम कहा जाता है। आप लोग इस प्रश्न को जरूर से कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए, जब कोई तत्व प्रकृति में विभिन्न रूपों में पाया जाता है तो इस गुण को क्या कहा जाता है? अपर रूप कहा जाता है। क्या बच्चों, अपर, आप लोग इसे कर लीजिएगा, अपर रूप कहा जाता है, ठीक है। अपर रूप कहा जाता है किसे? जब कोई भी तत्व प्रकृति में विभिन्न रूपों में पाया जाता है उसे उस गुण को क्या कहते हैं? अपर रूप कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ध्यान दीजिए। आवर्त, क्या आवर्त तालिका का निर्माण किसने किया था? तो मेंडलीफ साहब ने किया था। क्या बच्चों, मेंडलीफ ने किया था। किसका? आवर्त सारणी का निर्माण किसने किया था? मेंडलीफ साहब ने किया था। आप लोग इस प्रश्न को जरूर से कर लीजिएगा। अब देखिए अगला प्रश्न क्या है, किस हार्मोन की कमी से मधुमेह रोग होता है? तो इंसुलिन की कमी से होता है। क्या इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? मधुमेह रोग होता है, ठीक है। तो आप लोग कर लीजिएगा, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? मधुमेह रोग होता है, ठीक है। क्या होता है जब कोई परिपक्व, क्या परिपक्व क्या स्पाइरोगाइरा तंतु काफ़ी लंबा हो जाता है तो क्या होता है बच्चों? आपको इस प्रश्न को, वो विखंडित हो जाता है और नवजात नवजात क्या नवजात को जन्म देता है, वो विखंडित होकर नवजात को जन्म देता है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है? एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश बच्चों कितना होता है? वन पॉइंट सिक्स गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम होता है, ठीक है। आप लोग इसे कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो अब हमने आपको एक से चार तक तो रिस्क लेकर बता दिया है, रियल पेपर है तो भाई रिस्क लेना पड़ा, एक से चार तक तो हमने आपको बता दिया। अब आपको पाँच से लेकर बाईस तक का उत्तर आपको telegram पर मिल जाएगा, तो आप लोग telegram को ज्वाइन कर लीजिए, या फिर इसी चैनल पर आपको लाइव क्लास देखने को मिलेगी। क्या बच्चों, इसी चैनल पर आप सभी को लाइव क्लास देखने को मिलेगी। छः पैंतालीस पर आप लोग लाइव जुड़ जाइएगा, हो सकता है उस लाइव क्लास में आपको हम पूरा हल करा दें, ठीक है। तो आप लोग छः पैंतालीस पर लाइव जरूर हो जाइएगा। चलिए तो ठीक है, बस ये छोटा सा वीडियो रखते हैं। आप लोग एक से चार तक का हल अभी आप लोग देख लिए होंगे और सॉल्व कर लीजिएगा। रियल है बच्चों, आपके पेपर में देखने को मिल सकता है। देखिए हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकते, लेकिन कुछ भी डाउट हो सकता है, ठीक है ना। तो चलिए, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।